Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, लास्ट वीडियो हमने सेवन्थ क्लास का सेवन्थ चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसमें हमने बिजोलिया किसान आंदोलन को देखा, बेंगू किसान आंदोलन को देखा और उसके बाद हमने बूंदी किसान आंदोलन को पढ़ लिया। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अलवर किसान आंदोलन, जिसे हम नीमूचाणा किसान आंदोलन के नाम से भी जानते हैं। अलवर राज्य में जंगली सुअर किसानों की फसलों को नुकसान पहुंचाते थे। किसानों ने 1921 में सुअर मारने की अनुमति को लेकर आंदोलन किया। सन 1925 में अलवर के महाराजा जयसिंह द्वारा लगाई गई लगान वृद्धि के विरुद्ध किसानों ने नीमूचाणा गाँव में एक सभा का आयोजन किया और सभा पर गोली चलाने से सैकड़ों किसान, स्त्रियाँ, बच्चे मारे गए। अनेक घरों को जला दिया गया और अनेक पशु जलकर मर गए। गांधी जी ने इस घटना की आलोचना करते हुए इसे राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा। तो क्या होता है कि अलवर राज्य में बहुत ज्यादा जंगली सुअर जो है वह बढ़ जाते हैं, जो कि क्या करते हैं, किसानों की फसलों को नुकसान पहुँचा रहे थे। तो किसानों ने 1921 में यहाँ के महाराणा से सुअर मारने की अनुमति मांगी, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। तो इसी वजह से किसान आंदोलन यहाँ होता है। दूसरी तरफ यहीं अलवर में ही 1925 में अलवर के जो महाराजा हैं जयसिंह, इनके द्वारा लगान जो है वो बढ़ा दी जाती है। किसानों ने नीमूचाणा गाँव में, कहाँ पर, नीमूचाणा गाँव में एक सभा का आयोजन करते हैं और यहाँ पर क्या होता है कि सभा पर गोलियाँ चलाई जाती हैं और यहाँ घरों को, पशुओं को, इनको जला दिया जाता है। तो इसी वजह से इसे क्या कहा गांधी जी ने, गांधी जी ने इसे राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा। जिस तरीके से जनरल डायर ने जलियांवाला बाग में कार्य किया था कि वहाँ पर जो सभा चल रही थी उन्हें बिना बताए ही वहाँ पर गोलियाँ बरसानी स्टार्ट कर दी थी, वही कार्य जो है वो यहाँ पर किया गया, जिसे हम अलवर किसान आंदोलन या नीमूचाणा किसान आंदोलन के नाम से जानते हैं। या पूछ सकते हैं कि राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहा गया, तो वह अलवर किसान आंदोलन को कहा गया। नेक्स्ट देखिए सीकर किसान आंदोलन। तो देखिए शेखावाटी क्षेत्र जो है वहाँ पर भी आंदोलन होता है। सीकर जयपुर राज्य का बड़ा ठिकाना था। यहाँ का ठाकुर था कल्याण सिंह। इसने पूर्व ठाकुर की मृत्यु पर हुए खर्चे के लिए लगान में वृद्धि कर दी।
अब यहाँ का जो पहले का ठाकुर था उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उस मृत्यु पर जो भी खर्चा हुआ है वो इसने कहाँ डाल दिया? यहाँ के किसानों पर डाल दिया लगान के रूप में। वर्षा की कमी होने पर भी लगान की दर कम नहीं की, किसानों ने इसका तीव्र विरोध किया। यहाँ तक कि यहाँ क्या हुआ था कि ये जो कल्याण सिंह था इसने वादा किया था किसानों से कि इस वर्ष यदि यहाँ की लगान बढ़ रही है तो अगले वर्ष जो है इसमें रियायत की जाएगी और कम कर दी जाएगी। लेकिन क्या होता है, अगला वर्ष आता है और यहाँ वर्षा भी नहीं हो पाती है तो किसान जो है वो परेशान हो जाते हैं और ऊपर से ये कल्याण सिंह जिसने ये जो वचन दिया था यह उससे मुकर जाता है। तो यहाँ किसान तीव्र विरोध करते हैं। ठिकानेदार ने निर्मम अत्याचार किए, किंतु किसान हताश नहीं हुए। किसानों के शांतिपूर्ण प्रदर्शन पर गोलियाँ चलाई गईं। इस आंदोलन की चर्चा लंदन के हाउस ऑफ कॉमन्स, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है, वहाँ पर भी हुई। जयपुर राज्य की मध्यस्थता के बाद बंदोबस्त सुधार के लिए किसानों को आश्वस्त करना पड़ा और लगान में भी कमी करनी पड़ी। फिर यहाँ पर समझौता होता है जयपुर राज्य की तरफ से किसानों के बीच में और उनकी जो लगान में कमी करनी पड़ती है। सरदार हरलाल सिंह, नेतराम सिंह और पृथ्वी सिंह गोठड़ा इस आंदोलन के जुड़े प्रमुख नेता थे। तो याद रखने वाली बात है कि यहाँ पर जो सरदार हरलाल सिंह हैं, नेतराम सिंह हैं और पृथ्वी सिंह हैं, तो ये किस आंदोलन से जुड़े हुए थे? सीकर किसान आंदोलन से। तो ये चीज याद रखिएगा। और सीकर किसान आंदोलन का ठाकुर कौन है? ठाकुर कल्याण सिंह। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। और एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि किस आंदोलन की चर्चा राजस्थान में, किस आंदोलन की चर्चा लंदन के हाउस ऑफ कॉमन्स में हुई थी या ब्रिटिश पार्लियामेंट तक पहुँची? तो किसकी पहुँची थी? सीकर किसान आंदोलन की गूंज जो है वह लंदन हाउस ऑफ कॉमन्स में पहुँची थी। नेक्स्ट है कि शेखावटी किसान आंदोलन। शेखावटी के किसानों ने भी मनमानी लगान वृद्धि के विरुद्ध आंदोलन शुरू किया। तो देखा देखी में हर जगह जो है किसान अब आंदोलन पर उतर आया था और जो भी लगान वृद्धि की जा रही थी उसे वह स्वीकार नहीं कर रहा था। चिड़ावा में मास्टर कालीचरण, कौन? कालीचरण ने सेवा समिति का गठन किया चिड़ावा में। नवलगढ़, मंडावा, डूंडलोद, बिसाऊ, मालासर। तो जो झुंझुनू है, झुंझुनू जिला जो है वहाँ पर ये पंचपाणे के नाम से जाने जाते हैं ये ठिकाने नवलगढ़, मंडावा, डूंडलोद, बिसाऊ और मालासर। यहाँ के किसानों से किसानों ने साफ मना कर दिया लगान देने से। मालासर के ठिकानेदार ने किसानों की बेरहमी से तो पिटाई करवाई और डूंडलोद के ठाकुर ने भी किसानों पर निर्मम अत्याचार किए। हालाँकि बाद में जयपुर राज्य ने जागीरदार और किसान इन दोनों के बीच में समझौता कराने का प्रयास किया, लेकिन ये समझौता सफल नहीं हुआ और यहाँ के स्थायी समाधान कब हो पाया? आजादी के बाद हो पाया। तो आंदोलन जो है वो धीरे-धीरे ऐसे ही चलता रहा।
अन्य किसान आंदोलन है सन 1945 में चंडावल ठाकुर ने लाठियों व भालों के प्रहार से किसान आंदोलन को कुचलने का प्रयास किया। इसी तरह उन्नीस में डावड़ा में लगान, लाग बाग, बेगार के विरुद्ध लगभग 600 किसान ठिकानेदारों के पास गए। ठिकानेदार के पास गए तो उसने बंदूकें, तलवारें, भाले चलाए जिससे कई लोग हताहत हो गए। ओवरऑल किसान आंदोलन में हमें यही पता लगता है कि जब जब जागीरदारों का अत्याचार जो है अति से ज़्यादा बढ़ गया तो किसानों के द्वारा विद्रोह किया गया। और कई बार कई शिक्षित लोग, कई जाने माने लोग जो हैं इन आंदोलन से जुड़े भी। नेक्स्ट है जनजाति आंदोलन। तो जनजातियों ने भी यहाँ पर आंदोलन किया। राजस्थान में जनजातियाँ कौन सी हैं? भील जनजाति, मीणा जनजाति और गरासिया जनजाति, ठीक है? तो आदि जनजातियाँ प्राचीन काल से निवास करती आई हैं और दक्षिणी राजस्थान में भीलों का बाहुल्य है। तो जनजाति कहाँ पर पाई जाती है? दक्षिणी राजस्थान में पाई जाती है, डूंगरपुर, बांसवाड़ा क्षेत्र में पाई जाती है। मेवाड़ के राज चिन्ह में इनका चित्र अंकित रहता है। जयपुर एवं आसपास के क्षेत्र में मीणा जाति का बाहुल्य है, ठीक है? तो भील है, गरासिया जनजाति है, ये हमें दक्षिणी राजस्थान में देखने को मिलती है। वहीं पर मीणा जाति कहाँ रहती है? मीणा जाति जो है वह रहती है जयपुर और उसके आसपास के क्षेत्र में। परंतु समय के फेर से ये बहादुर जातियाँ सामाजिक और आर्थिक दृष्टि से पिछड़ गईं। अंग्रेजी काल में इसका भारी शोषण हुआ। उस काल में कुछ जनसेवकों एवं समाज सुधारकों ने उन्हें जागृत किया। तो अब पढ़ते हैं कि भील आंदोलन कैसे हुआ, भील जनजाति ने कैसे आंदोलन किया। भीलों में जागृति का विचारधारा का प्रसार करने वाले थे गोविंद गुरु। गोविंद गिरी है, गोविंद गिरी की महत्वपूर्ण भूमिका रही। इन्होंने संप सभा की स्थापना की, ठीक है। संप का अर्थ क्या होता है? भाईचारे की भावना जागृत करना, ऐसी सभा का आयोजन करना। तो उन्होंने सम सभा की स्थापना की। तो सम सभा की स्थापना किसने की? गोविंद गिरी ने की। गोविंद गिरी ने बेगार और अनुचित लागतें न देने के लिए भीलों को जागृत किया और सन 1913 में मानगढ़ पहाड़ी पर आश्विन सुदी पूर्णिमा को संप सभा का जब अधिवेशन हो रहा था तो अंग्रेज सेना ने पहाड़ी को चारों तरफ से घेरकर गोलियाँ चलाई। घटना स्थल पर ही हजारों आदिवासी मारे गए और घायल हुए। इसे हम भगत आंदोलन भी कहते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि जो गोविंद गिरी होते हैं ये खुद भी एक क्या थे, किसान थे, बहुत छोटे और गरीब परिवार से ही बिलोंग करते थे। ये बंजारा परिवार से थे। तो ये इतने गरीब थे कि इनकी गरीबी के कारण ही इनका जो परिवार है, वाइफ थी, इनके बेटे जो थे ये मृत्यु को प्राप्त हुए थे। तो इन्होंने क्या किया था कि आध्यात्म की ओर जो है रुख अपना लिया था और संन्यासी बन गए थे, ठीक है। और सबसे पहले इन्होंने संन्यासी बनकर यही काम किया कि जो आसपास के जो भील लोग थे उनको जागृत करने की कोशिश की कि जागो, उठो और देखो जिस जमीन पर तुम काम कर रहे हो ये जमीन शासक की नहीं है, ये तो तुम्हारी है, इसके मालिक तुम हो। तो ऐसी जो भावना है, ऐसी भावना जागृत करने का कार्य करते हैं गोविंद गिरी, ठीक है। इसी वजह से भीलों में ये श्रेष्ठ हो जाते हैं। तो इनको सभी मानने लग जाते हैं। अब वहाँ पर रहने वाले डूंगरपुर क्षेत्र में रहने वाले जो जागीरदार होते हैं, अधिकारी ऑफिसर होते हैं, वो ये सोचने लगते हैं कि यहाँ गोविंद गिरी की ही चलेगी और भील जो है कभी भी आंदोलन कर सकते हैं और हो सकता है कि ये हमारा ही सफाया यहाँ से कर दें। तो क्या होता है कि 1913 में मानगढ़ पहाड़ी पर आश्विन सुदी पूर्णिमा को समसभा का अधिवेशन जब चल रहा था, गोविंद गिरी जो है इसके मसीहा माने जाते हैं, तो उसी वक्त अंग्रेज सेना ने इन्हें चारों तरफ से घेर लिया, गोलियों से भूना गया और कई भील जो है यहाँ पर मारे जाते हैं, ठीक है। आदिवासी जातियों के दूसरे मसीहा हैं मोतीलाल तेजावत। चित्तौड़गढ़ के मातकुंडिया में तेजावत ने किसानों और आदिवासियों को बेगार, लगान, अत्याचार आदि के विरुद्ध संघर्ष का आह्वान किया कि बिल्कुल भी लगान नहीं देना है, कोई भी अत्याचार सहन नहीं करना है। और आंदोलन को गति देने के लिए एकता पर बल दिया कि जो भी यहाँ पर जातियाँ हैं, जनजातियाँ हैं, वो सब एकजुट हो जाओ और जब एक हो जाओगी, इसीलिए इसे एक ही आंदोलन कहा गया। एक ही आंदोलन को गति देने के लिए हजारों आदिवासी उदयपुर में इकट्ठा होते हैं। महाराणा को 21 सूत्रीय मांग पत्र जो है वह दिया जाता है, ठीक है, जिसमें अपनी मांगे जो है वो लिखी जाती है कि किस तरीके से लगान जो है उसे कम किया जाए, जो बेगार हैं उन्हें कम किया जाए, हमारे ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं उनको कम किया जाए। तो इस मांग पत्र को मेवाड़ की पुकार कहा गया। पूछा जा सकता है कि मेवाड़ की पुकार क्या है, तो वो 21 सूत्रीय मांग पत्र है जो कि महाराणा को दिया गया था। महाराणा ने तत्काल 18 मांगे तो मान ली। देवल, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में भीलों को संगठित करने का श्रेय भोगीलाल पांड्या तथा हरिदेव जोशी को भी जाता है। अब मीणा जो है वो भी आंदोलन करते हैं। मीणा जनजाति जो है वो जयपुर के आसपास क्षेत्र में निवास करती थी। मीणा जनजाति के एक वर्ग को अंग्रेजी शासन ने शांति व्यवस्था की जिम्मेदारी दे रखी थी कि ये तो शांति व्यवस्था बनाए रखेंगे। तो मीणा जो थे वो दो तरीके के थे, तो एक थे जमींदार मीणा और दूसरे थे चौकीदारी मीणा, ठीक है। तो चौकीदारी मीणा को अंग्रेजी शासन जो था उसने यहाँ पर शांति व्यवस्था बनाए रखने की ज़िम्मेदारी दी। ये मीणा चौकीदारी भी करते थे और बदले में गाँव वालों से चौथ भी वसूला करते थे। ये मीणा चौकीदार मीणा कहलाए। राज्य में होने वाली चोरी डकैती के लिए अक्सर इन्हें जिम्मेदार भी ठहराया जाने लगा। तो एक तो इनको कार्य दिया गया कि शांति व्यवस्था बनाए रखने का काम दिया गया, तो चौकीदारी भी करते थे। दूसरा, इन्हीं पर आरोप लगा दिया गया कि ये राज्य में जो भी चोरी होती है, डकैती होती है, तो वो यही लोग करते हैं और किसी चोरी का माल बरामद न होने पर मीणाओं से उस माल की कीमत भी वसूली जाने लगी। कुछ लोग आपराधिक कार्यों में संलग्न भी होने लगे। सरकार ने 1924 में क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट के तहत 12 वर्ष से अधिक आयु के मीणा जाति के लोगों को प्रतिदिन समीप के थाने में अपनी उपस्थिति देने के लिए पाबंद किया गया। तो इस कारण से मीणाओं में असंतोष फैल गया। तो क्या किया गया कि जो राज्य है उसने ये घोषित कर दिया कि ये जो मीणा है इस इन्हीं की वजह से क्या होती है, राज्य में चोरी हो रही है, डकैती हो रही है। तो जो भी मीणा है, स्त्री पुरुष, वो और उसके अलावा 12 वर्ष से अधिक के जो बच्चे हैं वो भी आएँगे कहाँ पर, पुलिस थाने में आएँगे और वहाँ पर अपनी उपस्थिति दर्ज कराएँगे। तो इस कारण से मीणाओं में असंतोष फैल जाता है। मीणा समाज में व्याप्त बुराइयों, जरायम पेशा जैसे कानून इनको हटवाने और चौकीदारी प्रथा समाप्त करने के लिए आंदोलन चलाया गया और आजादी के बाद सन उन्नीस सौ बावन में जाकर ये जो कानून है वो समाप्त हो गया। ठीक है, तो जरायम पेशा क्या होता है? ऐसे कार्य, बुरे कार्य जिनसे पैसा कमाया जा सके। तो ये जो पेशा है जिसका इल्जाम जो है वो मीणाओं पर लगाया गया था कि ये चोरी डकैती करके पैसा कमाते हैं, तो उन्नीस सौ बावन में जाकर ये जो है जरायम पेशा कानून ये भी समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ से प्रजामंडल आंदोलन से कि प्रजामंडल क्या है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.